स्री संजे सिंग दन्यवाद सार आपने आज मुझे इस भाव काउसर पर अपनी बात कहने का मौका दिया सर जब मैं सदन में आया तो विपक्ष में होने के नाते कई बार अपने मुद्दों को लेके आपके गुसे आपकी नाराजगी का सामना भी करना पड़ा लेकिन मैं आज पूरे देश को इस सदन से कहना चाहता हूँ कि मैं ऐसा सौभागिसाली सांसद हूँ जिसको सबसे अधिक प्यार आपका मिला है सबसे अधिक गाइडन्स आपकी मिली है सबसे अधिक समझाने का काम इस चेयर से हटने के बाद आपने किया जब भी कभी चेमबर में गया आप एक अलग इनसान थे घर पे गया एक अलग इनसान थे चेयर पे आपने हमेशा समझाने का काम किया कि सदन के मर्यादा के हिसाब से चलो मुझे इन सारे चार वर्सों में कभी भी कोई भूल कोई गल्ती हुई है सर मैं उसके लिए आपसे माफी चाहता हूँ हाँ जोड़कर माफी चाहता हूँ और उसमें कुछ भी व्यक्तिगत नहीं था सर उसमें जो कुछ भी था कभी देश के किसी मुद्दे पर कभी जनता के किसी मुद्दे पर जो भी मुझे से गल्ती हुई मैं उसके लिए छमापराती हूँ आपका एक वाक्या आपने इसी चेयर से बैठके कहा था ये हाउस ये राज्यसभा का सदन उसी का प्रत्नित तो करता है और आपने उस भावना को हमेशा इस सदन में जीवित रखा और आपके वो वाक्य थे विविदिता में एकता भारत की विशेस्ता इस ता आपने सारी भासाओं में यहाँ तक की जो हमारी अस्थानिय भासाएं थी उसमें भी हमें सदन में बोलने की अनुमती दी ये आपकी एक वैचारिक सोच का प्रती के सर और इसके लिए हम सब आपके बहुत-बहुत आभारी हैं सर आप हो सकता है इस चेयर पे आगे हम लोगों को ना दिखें लेकिन मैं एक बार जरूर आपसे रिक्वेस्ट करूँगा जैसे प्यार से भोजन के लिए हम लोगों को बुलाते थे ये सिलसिला रुकना नहीं चाहिए जब भी दिल्ली आप आएं दिल्ली का सांसद होने के नाते हम चाहेंगे उसकी सूचना हमें मिले और हम सारे लोग आपके साथ बैठें आपसे हमेशा सीखते रहें बहुत-बहुत आभार आम आदमी पार्टी की ओर से अद्विन केजरिवाल जी की ओर से और सदन के हमारे सभी सांसदों की ओर से आपके उज्वल वविस्टी की प्रभू से धेर सारी सुपकामनाय करता हूं सर बहुत-बहुत धन्यवाद थैंक्यू जाई डॉक्टर सास्वे